दोस्तों good morning good morning good morning. Delhi में जो हुआ है उसने हमारे देश को एक बहुत बड़ा मैसेज दिया है, जिसे फिर कोई मीडिया चैनल भ्रष्ट, बिकाऊ, बिका हुआ टीआरपी के लिए कुछ भी करने वाले मीडिया चैनलों ने नहीं पकड़ा, किसी अखबार ने नहीं पकड़ा, किसी न्यूज चैनल ने नहीं पकड़ा, कोई पत्रकार इस बात को नहीं पकड़ रहा है कि ये क्या हुआ है। बहुत बड़ी बात हुई है, मेरी नजर में बहुत बड़ी बात हुई। दिल्ली में एक टेंपो चालक पिता पुत्र जो सिख थे, सरदार सरदार पिता पुत्र की एक पुलिस वाले ने पिटाई की। पीठ पर निशान देखे हमने, लाठियों के निशान पीठ पर, लाल नीले, काफी बुरी तरह पिता पुत्र को मारा छोटी सी बात पर। और इसके विरोध में दिल्ली का सिख, दिल्ली का सिख, दिल्ली का सरदार सड़क पर उतर पड़ा। और दिल्ली के सिखों ने, सरदारों ने जो प्रदर्शन किया, उसमें मैंने एक बात बड़ी महत्वपूर्ण नोटिस में ली, नाराए तकबीर अल्लाह अकबर, ये नारा सिखों ने बुलंद किया। सिख समुदाय ने, सिख सिखों ने नाराए तकबीर अल्लाह अकबर, इस्लाम का ये नारा सिखों ने क्यों बुलंद किया, इस बात को कहीं किसी न्यूज चैनल ने, कहीं किसी ने, कहीं किसी ने नहीं दिखा रहा है, दिखाया। क्यों हुआ ये, ऐसा क्यों हुआ ये, इसको मैंने समझा। दोस्तों आज यूनिटी, आज देश में हिंदुओं की आबादी 100 करोड़ के लगभग है, लेकिन फिर भी हिंदू जो है अपने आप को असुरक्षित 2014 के चुनाव के बाद से यार हिंदू शेर, हिंदू वीर, हिंदू संगठन और हिंदू असुरक्षित, सबसे बड़ी आबादी 100 करोड़ की आबादी होने के बाद भी क्यों समझने लगा, ये बात समझने की है। क्योंकि कट्टर माना गया इस्लाम को, इस्लामी एकता को, इस्लामों, इस्लाम में शिया सुन्नियों में आपस में लड़ाई चाहे जितनी भी हो, लेकिन जब कोई इस्लाम पर बात आती है तो सब एक साथ खड़े हो जाते हैं। इस चीज को पूरी दुनिया ने गौर किया है, पूरी दुनिया ने इस चीज पर गौर किया है कि पूरी दुनिया में इस्लाम में एकता सबसे ज्यादा है और हिंदू धर्म में जय श्री राम कहीं बटा है तो कहीं अखिलेश यादव जो है राधा कृष्ण पे आ जाते हैं, तो कहीं किसी पे आ जाते हैं, कहीं सब बटे हुए आपस में। तो सिखों ने अल्लाह अकबर क्यों लगाया? क्योंकि सिखों ने उस एकता को, इस्लामी एकता को अपने माध्यम से, इस नारे के माध्यम से प्रस्तुत कर दिया।
ये चीज मुझे बड़ी अजीब लगी। बहुत से सोशल मीडिया साइट्स पर, व्हाट्सएप पर भी मुझे कई लोगों ने भेजा कि जिसमें सिख बैठे हैं और सिख नारा तकबीर अल्लाह अकबर दिल्ली में लगा रहे हैं, जो सिख ही टेम्पो युवक के जो के साथ जो पिटाई हुई। तो ये बात यहाँ पर समझने की आवश्यकता है। तो एकता इस्लाम में किस चीज की है? एकता किस चीज की है? अमन की, सच्चाई की। मैंने मैंने नोटिस में लिया, जैसे मैं कहता था अपने, अब मेरे पुराने वीडियो में मैंने बहुत सी बातों में किया, कहा भी मैंने कई बार कि भगवान से डरना चाहिए क्या? भगवान से डरना चाहिए कि भगवान से प्यार करना चाहिए? ईश्वर से, माँ दुर्गा से, बजरंग बली से, भोले शंकर से, हमारे, हमको डरना चाहिए कि प्यार करना चाहिए? फिर मैंने इस्लाम पे गौर किया कि अल्लाह से डरना चाहिए या अल्लाह से प्यार करना चाहिए। फिर मैंने गौर किया कि यहां पर दोनों चीजें पैरेलल रखी गई हैं, डर और प्यार दोनों बराबर रखा गया। प्यार के नाम पर एकदम समर्पण, इबादत के नाम पर एकदम समर्पण, अपने को कुर्बान कर देने का भाव इस्लाम में, और डर ऐसा कि हमने अगर कोई गलती की, हमने कोई झूठ बोला, हम असत्य पथ पर चले तो हमें बड़ा भारी कड़ा दंड मिलेगा। तो मतलब दोनों चीजें हैं यहां, बात को समझने की आवश्यकता है। और हमारा हिंदू धर्म है बहुत उदार, विराट, बहुत विराट, सबको अपने में समा लेने वाला। तो आज इस चीज को समझिए कि देश में जो एक धार्मिक राजनीति हुई, पॉलिटिकल राजनीति हुई, धर्म की राजनीति जो हुई है, दिल्ली ने, दिल्ली के सिखों ने उस धर्म की राजनीति के मुख पर एक तमाचा मारा है। नाराए तकबीर अल्लाह अकबर सिखों के मुख से बुलंद करा के नारा। क्यों? क्योंकि सिख ये चाह रहे हैं कि अल्लाह अकबर, नाराए तकबीर, सच्ची सत्य का नाम उर्दू में कहो अल्लाह अकबर, चाहे जैसे करो, ये न जय श्री राम बोलो तो तुम जय श्री राम यानी राम को मान रहे हो ना। तो राम कौन? राम माने सत्य, राम माने सत्य, मुख से सिर्फ सत्य निकले। अगर अल्लाह को मान रहे हो, ईश्वर को मान रहे हो, दुर्गा को मान रहे हो, काली को मान रहे हो, शिव को मान रहे हो, बजरंग बली को मान रहे हो, नानक को मान रहे हो, जीसस को मान रहे हो, तो किसको मान रहे हो? केवल सत्य को मान रहे हो, सत्य के अलावा किसी को नहीं मान रहे हो। तो ये जो एकता के नाम पर जो एक पॉलिटिकल एकता दिखाई गई कि वोट बैंक की एकता, हिंदू मुस्लिम की एकता, तो इसमें हिंदुओं की एकता वाला मामला तो कहीं बीच में वहां पे जय श्री राम का नारा लगा के, दिल्ली में जय श्री राम का नारा लगा के क्या मिल जाता? बात को समझिएगा। यहाँ पे दिल्ली में, जब दिल्ली में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही लॉ एंड ऑर्डर की पुलिस जो है दिल्ली में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, जय श्री राम के पास ही जो है दिल्ली पुलिस है, तो जय श्री राम के अगेंस्ट में नारा क्या होता है? अल्लाह अकबर लगा दिया गया। सीधी सी बात है कि अल्लाह अकबर तुम्हारे खिलाफ एकजुट है। ये एकजुटता प्रदर्शित करता हुआ एक नारा आया, ये पॉलिटिकल नारा आया, एकजुटता प्रदर्शित करता हुआ। ये एकजुटता किस चीज की है?
इस चीज पर गौर करिए। देश पर कब्जे की एकजुटता नहीं है। ये बेफिजूल की बातें मत करिए कि जो है मुस्लिम जो है बच्चे ज्यादा पैदा करते हैं और देश पर कब्जा करना चाहते हैं, इस्लामी राष्ट्र चाहते हैं, ये चाहते हैं, वो चाहते हैं, ये सब बेकार की बातें हैं। ये एकजुटता है पुलिस के खिलाफ सिखों की। अब मेरी बात को बड़े ध्यान से समझिए। सिखों ने क्या देखा, जब पुलिस, पुलिस के किसी सिपाही को आप सड़क पे मारिए तो पुलिस वाले कहीं के भी हों, मैं पुलिस की औलाद हूं, महकमे की औलाद हूं, मैंने बचपन से ये बात सीखी है, मेरे बाप ने सिखाई, मेरे साथ, मेरे पिता के साथ काम करने वाले सभी पुलिसकर्मियों ने हमको सिखाई कि देखो यार अनिल, तुम महकमे की औलाद हो, पुलिस की औलाद हो, तुम्हारा कोई कुछ बिगाड़ेगा नहीं इतनी आसानी से, अगर तुम ज्यादा गलत नहीं हो, अगर, अगर गलत हो तो फिर जरूर बिगाड़ेंगे तुम्हारा सब, और ज्यादा बिगाड़ा जाएगा, तुमको सजा भी, फिर बाप भी मारेगा, हम भी मारेंगे, ये बात को अच्छी तरह समझ जाना, ये हमको सबने सिखाया। तो यहां पे क्या हुआ दिल्ली में, दिल्ली में पुलिस एकजुट हो गई। एक सिपाही ने एक पिता पुत्र पे अत्याचार किया, उसके बाद थाने में सारे के सारे सिपाही, वो हर जाति हर धर्म के हैं, उसमें कोई जाट भी हो सकता है, कोई गुज्जर भी हो सकता है, कोई यादव भी हो सकता है, कोई ब्राह्मण भी हो सकता है, कोई ठाकुर भी हो सकता है, कोई एससी भी हो सकता है, कोई मुसलमान भी हो सकता है। उस थाने में नौकरी करने वाले पुलिसकर्मी, पुलिस वाले, वो पुलिस वाले एकजुट हो गए जो संविधान से, जो हमारी सरकार से नौकरी की तनख्वाह पा रहे हैं, जो उन्हीं सिखों के दिए हुए टैक्स से तनख्वाह पाते हैं, वो एकजुट हो गए। किसके खिलाफ एकजुट हो गए? पीड़ित के खिलाफ एकजुट हो गए, जिसको मारा गया। तो उन सिखों ने क्या सोचा कि ये साले एकजुट हुए तो हम भी एकजुट होंगे, और हम एकजुट होकर जो वही नारा लगाएंगे जो मुस्लिम लगाते हैं, नारा तकबीर अल्लाह अकबर। एकजुटता प्रदर्शित करने का ये नारा, एकजुटता। वहां पर क्या जय श्री राम नारा लगता कि वो एकजुटता प्रदर्शित होती क्या? जय श्री राम की तो सरकार है, उन्हीं के अंडर में तो पुलिस है, जय श्री राम वालों, जय श्री राम वालों यानी भाजपा के अंडर में ही तो पुलिस है, और पुलिस अत्याचार कर रही तो पुलिस के खिलाफ ये नारे लग रहा है। बाप ने मारा, बाप के सामने धरने पे बैठ गए, बाप ने एक टाफी दे दी, चॉकलेट दे दी, बात खत्म। ये नहीं चाहते थे सिख। देश की जनता अब एकजुट होना चालू हो गई है, और जनता एकजुट होने का माध्यम अगर सिखों के मुख से जय श्री राम के बजाय, सिखों के मुख से सत श्री अकाल और अपने नारों के बजाय अल्लाह अकबर निकला, तो बात को समझिएगा, ये जनता अपना नेतृत्व भी खोज लेगी, ये जनता अपना नेता भी चुन लेगी, और ये जनता वो कर्म करके दिखा देगी जो नेता समझ नहीं पा रहे हैं। ये बात मेरी समझ में आई कि ये बहुत बड़ी बात हुई है। ये एकजुटता प्रदर्शित करने का नारा था। पॉलिटिकल भ्रष्ट एकजुट, भ्रष्ट एकजुट हैं, भ्रष्ट सरकारी लोग हर जाति हर धर्म के हैं, हर जाति हर धर्म के जो नौकरी कर रहे हैं, किसी एक विभाग के हैं, वो विभाग में एकजुट हैं भ्रष्टाचार के लिए, पैसे के लिए, तो जनता का है ना एकजुट हो, ये बात समझने वाली है।
वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। और अगर आपके मन में।